हाय फ्रेंड्स हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको designer top की कटिंग एंड स्टिचिंग बताएंगे, जिसके लिए हमने ये कपड़ा लिया है। ये हमारा सेंटून का कपड़ा है और इसी कपड़े में से हम आपको टॉप बनाना बताएंगे। तो जिसके लिए देखिए हमारा ये लगभग दो मीटर कपड़ा है, लेकिन इसमें से हमारा करीबन सवा मीटर या दो डेढ़ मीटर के बराबर कपड़ा लगेगा। उतना कपड़ा हम निकाल के करीबन डेढ़ मीटर के बराबर ही लगेगा लगभग, उतना निकाल के बाकी के कपड़े को हम साइड में रख के कटिंग कर देंगे। और इसी लंबाई इसकी बयालीस है तो इसी में से हमारी बाजू भी निकल जाएंगे, टॉप टॉप भी निकल जाएगा ऊपर का। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अपने जो हमारा टॉप होगा उसकी लेंथ देख लेते हैं। जैसे हम उसे 26 का तैयार रखेंगे, जिसमें हम एक इंच एक्स्ट्रा लेके टोटल हमने 27 इंच ले लिया है और इस तरीके से निशान लगा दिया है। अब हम इसको कट कर देंगे। तो देखिए ये टॉप पार्ट बनेगा, इसमें से बाजू बनेगी और बाकी के कपड़े को हमने साइड में बचा दिया है, उसको हमें यूज़ नहीं करना है। अब हमारा हो गया ये वाला कपड़ा, जिसको हमने चार तह में बिछा रखा है, जिसमें से हमारे आगे और पीछे के दोनों पर्दे निकलेंगे। ठीक है, लेंथ आप अपने हिसाब से रख सकती हैं। तो इसमें कॉलर लगेगा तो हम आठ इंच पे तीरा लेंगे, क्योंकि हम इसमें कॉलर बनाने वाले हैं। सात इंच पे हम आर्म होल लेंगे इस तरीके से और ऐसे सीधा कर देंगे। छाती का चौथा हिस्सा और उसमें हम दो इंच ज़्यादा लेंगे, तो टोटल हम ले रहे हैं यहाँ से ग्यारह इंच कपड़ा, छत्तीस के हिसाब से बना रहे हैं। तो हम अब हम इंच टेप को यहाँ से रख के और सात इंच नीचे कमर के लिए निशान लगाएंगे और यहाँ से भी हम कमर का चौथा हिस्सा नाइन इंच लेंगे और इस तरीके से मिला के और इसको नीचे तक गोलाई दे देंगे ऐसे हल्की सी, और ये हल्की एप्पल कट में होगी। अब हम क्या करेंगे, जो खुली वाली साइड है वहाँ से हम दो इंच पे निशान लगाएंगे। ये ध्यान रखें खुली वाली साइड से लगाना है, बंद वाली साइड से नहीं। अगर बंद वाली साइड से लगाओगे तो आपका टॉप बिगड़ जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अब देखिए हमने पूरी ड्राफ्टिंग कर ली है अच्छे से, ताकि आप लोगों को दिखाई दे। अब इसकी ऐसे ही कटिंग कर देनी है हमको। ये देखिए आर्म होल से स्टार्टिंग करनी है, बैक आर्म होल से, और इस तरीके से कटिंग करते हुए इसे लेके जाना है। और बिल्कुल जैसे जैसे हमने गोलाई दी है उस हिसाब से आप, मैंने थोड़ी सी कम दी है इसमें गहराई एप्पल कट में, आप थोड़ी ज़्यादा भी दे सकती हूँ, क्योंकि मैं इसे अपने लिए बना रही हूँ तो मैं अपने हिसाब से बना रही हूँ इसे, तो आप अपने तरीके से इसमें गहराई कम ज़्यादा दे सकती हैं। तो देखिए ये हमारा खुलने के बाद में इस तरीके से दिखाई देगा। अब हम इसमें से एक पार्ट को अलग कर देंगे, बैक पार्ट को और फ्रंट को बिछा के आर्म होल की कटिंग और गले की कटिंग करेंगे।
तो हमने इसको बिल्कुल दो फोल्ड में बिछा लिया है। अब यहाँ से हम गले की जो चौड़ाई है वो ले रहे हैं ढाई इंच। ढाई इंच लेने के बाद में और जो लंबाई है गले की वो हम ले रहे हैं तीन इंच, क्योंकि हम आगे भी एक कट लगा के हल्की सी शेप देंगे। अब इस तरीके से हम गोल कर देंगे इसको, हल्की सी, मतलब गोल भी नहीं, हल्की सी वी शेप जैसा रहेगा, बराबर करके और इसकी कटिंग कर देंगे पूरे की। और जो हमारा बैक पार्ट होगा उसमें हमारा एक इंच का गला या आधा इंच का कटेगा। अब हम यहाँ से जिसके ये देखिए खुलने के बाद में कुछ इस तरीके से ही दिखाई देगा। अब हम इसको फोल्ड करके साइड में कर देंगे और जो हमारा ये वाला पार्ट है इसको इस तरीके से रख के हम और यहाँ से हम ढाई इंच पे लेके और एक इंच की ऐसी गोलाई करके और इसकी कटिंग कर देंगे इस तरीके से। तो ये दोनों कट चुके हैं। अब जो बचा हुआ फैब्रिक था इसी में से बच गया था लंबाई में से, तो हम इसको डबल फोल्ड में बिछा लेंगे और जो बचा हुआ है साइड में उसमें से हम अपना कॉलर वगैरह निकालेंगे। तो हम इसकी तैयार जो लंबाई है बाजू की वो हमारी दस है, तो जिसमें हम एक इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं, टोटल ग्यारह और चौड़ाई ली है हमने साढ़े आठ इंच। ठीक है, साढ़े आठ इंच लेने के बाद कपड़े को चार तह में फोल्ड कर लिया है। खुली वाली साइड से तीन इंच निशान लगा के और गोलाई दे देंगे नीचे तक इस तरीके से और इसकी कटिंग कर देंगे। तो देखिए अब ये हमारा फ्रंट पार्ट है, बाजू की कटिंग कर ली है। अब यहाँ से हम निशान लगाएंगे करीबन साढ़े चार इंच पे और इसमें हल्की सी शेप आप ऊपर से भी दे सकती हो, लेकिन उसे हम आप मशीन पे बता देंगे। पहले हम इसको अच्छे से बराबर करके कटिंग कर लेंगे। ये आर्म होल को भी कटिंग कर लेंगे फ्रंट को। तो देखिए ये हमने साढ़े चार इंच तक एक कट लगाया था। हम आपको इसमें एक और तरीका बताते हैं। देखिए यहाँ से रख के और करीबन एक इंच और बढ़ा के आप ऐसे शेप दे सकती हैं इसमें। इससे बहुत प्यारा लुक आता है कॉलर वाली कुर्ती का, सॉरी टॉप का। तो हमने देखिए इस तरीके से इसमें ये शेप दे दी है ऐसे, बहुत अच्छी लगती है ये शेप अगर देते हैं तो हम। बहुत इजी है, सीधा कट करके बस एक इंच ऊपर करके कटिंग कर दीजिए। अब हमने कपड़ा ले लिया है और इसमें हम बुकरम का यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा देंगे इसको बिल्कुल रख के। हम गले को भी बिना बुकरम के ही बनाएंगे ताकि आप लोग भी बना सको इजीली। अब हम बचे हुए फैब्रिक को इसमें से कट करके और इसको उल्टी साइड को पलट देंगे और इसके ऊपर एक सिलाई लगा देंगे, बाद में तुरपाई कर लेंगे। तो देखिए हमने इसको तैयार कर लिया है अच्छे से। अब तीरा जॉइंट कर लेंगे। तो तीरा जॉइंट होने के बाद इस तरीके से दिखाई देगा। अब इसमें बाजू लगाएंगे। तो जो हमारा फ्रंट आर्म होल है उसे फ्रंट से मिला के और बाजू को लगा देंगे। तो देखिए बाजू को हमने लगा दिया है। नीचे से हम इसको करीबन आधा या एक इंच के बराबर ऐसे डबल फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। दूसरी बाजू को भी हम ऐसे ही रखेंगे और सेम तरीके से लगा के उसको भी हम डबल फोल्ड कर लेंगे। तो दोनों बाजू हमने लगा दी हैं।
अब हम इसकी फिटिंग कर लेते हैं। तो फिटिंग आपको अपने टॉप के अकॉर्डिंग करनी है और इस फिटिंग को नीचे तक ला के और जो नीचे का बॉटम है उसको हमें मोड़ना है, जैसे हम नॉर्मल बॉटम को मोड़ते हैं उसी तरीके से। और इसकी फिटिंग है जो वो नीचे तक होगी। ऐसे ही गोलाई में लाएंगे करते हुए फिटिंग को। आप इसमें पीछे बेल्ट भी लगा सकती हो, मतलब टाइट लूज़ करने के लिए। वैसे ये बहुत ही कंफर्ट बनेगा, मतलब हल्का सा लूज़ ही रहेगा, ज़्यादा फिटिंग में नहीं करेंगे। दोनों साइड को फिटिंग कर ली है। अब देखिए गला हम आपको बहुत इजी तरीके से बनाना बताएंगे। सबसे पहले हमने बचे हुए कपड़े में से एक पट्टी ले ली जिसकी चौड़ाई तीन इंच है। अब हम क्या करेंगे कि इसको अब हम लगाएंगे। तो सबसे पहले अपना गला लेंगे और हम इसको डायरेक्ट आपको बिना बुकरम के ही बता रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, देखिए कि जो हमारी कुर्ती की उल्टी साइड है वहाँ से रख के और सिलाई लगाएंगे और थोड़ा सा कपड़ा मोड़ लेंगे स्टार्टिंग से। ये देखिए ऐसे रख के हम सिलाई लगा रहे हैं उल्टी साइड को। कॉलर को हमने अंदर वाली साइड को रखा है, उल्टी साइड को ध्यान रखें और बिल्कुल भी खींचना नहीं है इस पट्टी को। इसे मोड़ के हम एक इंच की ही कर देंगे। तो देखिए अब एक्स्ट्रा को कट करें, लेकिन थोड़ी दूरी से, ताकि हम इसे ऐसे मोड़ सकें। तो देखिए हमने इसको ऐसे मोड़ लिया है। अब एक सिलाई हम इसके ऊपर ऐसे लगा के और फिर इसे ऐसे मोड़ देंगे इस तरीके से। तो देखिए हम इसको मोड़ते हुए ला रहे हैं वहीं से तरीके से। आपको एक एक सिलाई चाहे तो इसको ऐसे बंद करने के लिए लगा सकती हैं। अब जो हमारा पीछा पीछे वाला कपड़ा है उसको हम अंदर लेते हुए तब इसको सिलेंगे। जो भी धागे वगैरह निकले हैं उनको निकाल देंगे इसमें से। और बहुत ही इजी है इस गले को बनाना और बाद में आप कोई फैंसी बटन वगैरह इसमें लगा के इसे और भी अच्छा लुक दे सकते हो। आजकल इस कपड़े के जो टॉप होते हैं वो बहुत ही ट्रेंड में है, मतलब इसके बहुत सारे प्रिंट आते हैं इसी कपड़े के। तो देखिए बिना बुकरम का कॉलर भी हमारा बहुत अच्छे से लग के एकदम तैयार हो गया है। यहाँ पे कोई भी बटन या लूप्स लगा सकती हैं। वैसे ये ऐसे ही पहनने में ज़्यादा कंफर्ट रहता है। तो बनने के बाद में टॉप कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। और देखिए ये हल्का सा लूज़ है हमारा टॉप, तो इस तरीके से बनाइएगा, ज़्यादा फिटिंग मत दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।